जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल AP Education में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सब प्रतिशत निकालना सीखेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमने दो क्वेश्चन ले लिया है। तो दोस्तों जो हमारा पहला क्वेश्चन है, यदि कोई टी शर्ट चार सौ रुपये का है और हमें दो सौ चालीस रुपये में मिले तो कितना प्रतिशत छूट मिलेगी? तो दोस्तों जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है उसमें यदि पाँच सौ पैंतीस रुपये की साड़ी पर बारह प्रतिशत की छूट मिल रही है तो दुकानदार को कितने रुपए देने होंगे? तो आइए दोस्तों हम इसमें दूसरे क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं। दुकानदार को हमें कितने रुपए वापस करने होंगे? अगर पाँच सौ पैंतीस रुपये की साड़ी है उसमें हमें बारह प्रतिशत की छूट मिल रही है तो हमें कितने रुपए दुकानदार को देने होंगे? तो यहाँ पर दोस्तों हमें पाँच सौ पैंतीस रुपये की साड़ी मिल रही है तो यहाँ पर पाँच सौ पैंतीस लिख लेंगे और बारह प्रतिशत की छूट मिल रही है तो गुड़े में बारह कर देंगे। और क्या करना है, इसके बटे में हमें सौ कर देना है। फिर उसके बाद बारह का गुणा हम इसमें करा देते हैं। बारह पच्चीस साठ, साठ का हो जाएगा जीरो, हासिल बच जाएगा छः और बारह तिया छत्तीस और छत्तीस और छः हो जाएंगे आपके बयालीस, बयालीस के हो जाएगा यहाँ पर दो और हमारा हासिल बच जाएगा चार और बारह पच्चे साठ हो जाएगा, साठ और चार चौंसठ। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा गुणा करने के बाद छः हज़ार चार सौ बीस आ जाएगा और बटे में यहाँ पर सौ है तो यहाँ पर बटे में सौ लिख लेंगे। तो यहाँ पर सौ से हम भाग देंगे तो यहाँ पर इसमें हो जाएगा दो अंक बाद दशमलव लग जाएगा आपका। राइट साइड से दो अंक बाद दशमलव लगा देंगे, यहाँ पर आप नहीं लगाएंगे। चौंसठ बीस हो जाएंगे आपके। यहाँ पर सौ से भाग देने का मतलब है यहाँ पर आप दो अंक बाद दशमलव लगा देंगे, इतने रुपए आपको छूट मिलेगी। तो अब आइए देखते हैं आपको कितने रुपए दुकानदार को देने होंगे।
पाँच सौ पैंतीस रुपये की साड़ी है और इतने रुपए आपको छूट मिल रही है। यहाँ पर चौंसठ रुपए में है और बीस जो है पैसे में है। तो यहाँ पर पाँच सौ पैंतीस दशमलव आप लगा के जीरो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे चौंसठ, दशमलव के नीचे ही दशमलव रहता है और बीस उसके बाद है यानी दो जीरो। अब आपको क्या करना है, घटा लेना है इसमें से। तो यहाँ पर पाँच, पाँच में से एक उधार लेगा तो हो जाएगा सौ। यहाँ पर सौ में से बीस जाएगा, आपका बच जाएगा अस्सी। अब यहाँ पर चार बचा और चार में से चार जाएगा तो यहाँ पर जीरो बच जाएगा और यहाँ पर है तीन तो यहाँ पर छः, तो यहाँ पर पाँच से उधार लेकर एक, तो यहाँ पर तेरह हो जाएगा, तेरह में से छः जाएगा आपका हो जाएगा सात और यहाँ पर बचेगा चार, तो चार लिख लेंगे और यहाँ पर दशमलव के नीचे दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर आपको चार सौ सत्तर रुपये और अस्सी पैसे दुकानदार को आपको देने होंगे। पाँच सौ पैंतीस रुपये में अगर बारह परसेंट छूट है तो आपको चार सौ सत्तर रुपये और अस्सी पैसे आपको दुकानदार को देना होगा। तो दोस्तों आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पर दोस्तों हमें इस क्वेश्चन में दिया है, यदि कोई टी शर्ट चार सौ रुपये का है और हमें दो सौ चालीस रुपये में मिले तो कितनी प्रतिशत छूट मिलेगी। यानी टी शर्ट चार सौ का है और हमें दो सौ चालीस रुपये में मिल रहा है। तो यहाँ पर इतना सस्ता तो नहीं मिलने वाला, बट हम मान लेते हैं कितनी प्रतिशत छूट मिलेगी वो निकालना है हमें। तो आइए देखते हैं कैसे। तो यहाँ पर चार सौ में से हमें कितना रुपया छूट मिल रहा है वो निकाल लेंगे पहले। चार सौ और हमें दो सौ चालीस रुपये में मिल रहा है टी शर्ट, तो यहाँ पर दो सौ चालीस लिख देंगे और इसको माइनस कर लेंगे। तो जीरो में से जीरो जाएगा तो कुछ नहीं बचेगा, यहाँ पर हो जाएगा दस, चार, चार से एक उधार लेगा दस हो जाएगा, तो और दस में से चार जाएगा तो यहाँ पर छः हो जाएगा और यहाँ पर तीन बचेगा, तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमें इतने रुपए छूट मिल रही है, एक सौ साठ रुपये हमें छूट में मिल रही है। अब हमें निकालना है एक कितना प्रतिशत होगा, यानी हमें कितनी प्रतिशत छूट मिल रही है। तो आप क्या करेंगे, जो हमारा एक सौ साठ रुपया छूट मिल रहा है वो हमें एक सौ साठ यहाँ पर लिख लेना है। फिर उसके बाद जितने का टी शर्ट है यानी चार सौ रुपये का है तो यहाँ पर हम चार सौ नीचे लिख लेंगे और क्या करेंगे उसके बाद सौ से गुणा करा देंगे। तो यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो हमारा कट जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा एक सौ साठ बटे में चार बच जाएगा। अब चार से हमें भाग दे देना है तो यहाँ पर हो जाएगा चार चौक सोलह और जीरो है तो जीरो लिख लेंगे। हमें दोस्तों चालीस प्रतिशत की छूट मिलेगी। तो यहाँ पर दोस्तों चार सौ रुपये का टी शर्ट है और दो सौ चालीस रुपये में मिलेगा तो हमें चालीस प्रतिशत की छूट मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।